ईशान कोण घर के उत्तर पूर्व कोने को कहा जाता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार उत्तर और पूर्व दिशा शुभ मानी जाती है। ये माना जाता है कि इस कोण पर देवताओं और आध्यात्मिक शक्ति का वास रहता है, इसलिए यह घर का सबसे पवित्र कोना होता है। ऐसे में कई घरों में इस स्थान पर बाथरूम या टॉयलेट बना लेते हैं, जिससे घर में वास्तु दोष उत्पन्न होने लगता है और धन हानि भी होने लगती है। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में हमारे वास्तु गुरु कुलदीप सलूजा जी आपको बताएँगे घर में ईशान कोण होने से घर पर क्या प्रभाव पड़ता है। साथ ही ये भी बताएँगे अगर आपके घर में भी ईशान कोण में टॉयलेट बना है तो इससे मिलने वाले अशुभ प्रभावों को रोकने के उपाय।
नमस्कार दोस्तों, मैं कुलदीप सलूजा kundli tv के दर्शकों का स्वागत करता हूँ। दर्शकों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि क्या ईशान कोण में टॉयलेट होना बहुत अशुभ होता है। दोस्तों, सभी एक आम धारणा भारत में जो वास्तु बारे में जानकारी रखते हैं कि ईशान कोण में टॉयलेट नहीं होना चाहिए और यदि घर में कोई परेशानी चल रही हो किसी के यहाँ तो टॉयलेट ईशान कोण से हटाने की सलाह देते हैं। पर कई बार ईशान कोण से टॉयलेट हटाना पॉसिबल नहीं होता है, कोई घर के साइज इतने बड़े नहीं होते हैं और इतने पैसे भी नहीं होते हैं कहीं के पास कि उसको बदल सकें। तो दोस्तों, पुराने ज़माने में भी ये कहा गया है कि ये पुराने ज़माने में जो किताबें, जो ग्रंथ लिखे गए हैं, पुराने ज़माने से मतलब जब मकानों की बनावट आज के मकानों से बिल्कुल विपरीत होती थी, क्योंकि पहले क्या होता था कि आसपास तो कमरे होते थे, जैसे पूजा घर, प्रसूति गृह, स्नान घर, इसमें यहाँ पर रसोई घर या शयन कक्ष, शौचालय, ठीक है ना, इस तरीके, और बीच में आंगन होता था। अब आजकल तो बीच में घर बन रहा है और आसपास खाली जगह है, कार पार्किंग के लिए, गार्डन के लिए, ठीक है ना, तो घर की बनावट ही बदल गई है। तो पहले भी ये कहा जाता रहा है कि पूजा घर, ये ईशान कोण पूजा घर होना चाहिए, टॉयलेट नहीं होना चाहिए। दोस्तों, क्योंकि हर दिशा का कोई स्वामी है, इस दिशा के स्वामी है गुरु और केतु ईशान कोण के। जैसे पूर्व के स्वामी सूर्य देवता हैं, अग्नि के स्वामी शुक्र देवता हैं, दक्षिण के स्वामी मंगल देवता हैं, नैऋत्य के स्वामी राहु देवता हैं, पश्चिम के स्वामी शनि देवता हैं, वायव्य के चंद्रमा हैं और उत्तर के बुध हैं। तो इसके स्वामी गुरु और केतु हैं, इसलिए इसे पवित्र स्थान माना गया और इसे पूजा के लिए रखा गया है। पर दोस्तों, ऐसा नहीं है, ये दोष तो है पर बहुत बड़ा दोष नहीं है ये, ठीक है ना। यदि किसी के घर ऑलरेडी यहाँ पर टॉयलेट बना और स्थिति ऐसी कि बदल नहीं सकता है, तो सबसे बड़ा दोष यहाँ पर आता है कि यदि जो इंडियन स्टाइल के जो टॉयलेट बनते हैं जिसमें कमोड लगता है और बैठते हैं हम लोग, वो जो इंडियन स्टाइल का जो टॉयलेट है उसका कारण क्या होता है कि वो थोड़ा ऊंचा होता है तो आसपास ईंटें लगा के उसको फिट किया जाता है, तो इस कारण ईशान कोण ऊंचा हो जाता है। तो ईशान कोण की ऊंचाई बहुत बड़ा दोष है।
ईशान कोण की ऊंचाई बहुत बड़ा दोष है, उसके आगे यहाँ टॉयलेट होना इतना बड़ा दोष नहीं है, बहुत छोटा दोष है उसके आगे। तो आप ये देखिए, यदि किसी घर में कोई परेशानी है और ईशान कोण में टॉयलेट है और यदि ऊंचा है, तो यदि ग्राउंड फ्लोर पर है तो आप गड्ढा थोड़ी खोदिएगा, फर्श का लेवल नीचे करिए, यहाँ का फर्श का लेवल भी बाकी घर के फर्श के लेवल के बराबर करिएगा पहले, और फिर गड्ढा बना के उसमें कमोड फिट करिएगा। और यदि कोई फ्लैट सिस्टम है, अब आप चौथे पाँचवें माले दसवें माले पे रहते हैं और वहाँ पर आपके टॉयलेट यहाँ पर है, अब दिक्कत आ गई कि आप वहाँ तो गड्ढा कर नहीं सकते, तो क्या करिएगा, वहाँ के बाकी स्लैब डलता, स्लैब को फिट किया जाता है, तो क्या करिए कि उसका पूरा स्लैब के ऊपर जितना भी ईंटें वीटें लगी सब हटा दीजिएगा। हटाने के बाद आप वेस्टर्न स्टाइल का कमोड जो होता है वो लगाइएगा। और ध्यान रखिए, कमोड लगाते वक्त ईशान यहाँ ईशान को टॉयलेट नहीं होना चाहिए, पर अब मजबूरी लगा रहे हैं तो एक तो इस दीवार पर मत लगाइए, क्योंकि इधर आपने लगाया कमोड तो पीठ आपकी पूर्व दिशा की ओर हो जाएगी, जिसका स्वामी सूर्य है, अच्छा नहीं माना जाता। इधर भी मत लगाइए, आपके इस जगह पे आने का रास्ता या तो यहाँ से हो या यहाँ से है, तो इस दीवार पे लगाइए या इस दीवार पे लगाइएगा, ठीक। तो वेस्टर्न स्टाइल लगा दीजिए। और यदि आपका पाइप ऐसा कुछ है जो उसका जो जिस जो नीचे जा रहा है तो पाइप दिखता रहे, पर पूरा फ्लोर का लेवल इसके बराबर हो, पाइप पाइप दिखता रहे, कमोड वॉल पे माउंट करा दीजिए, दीवार के ऊपर फिट करा दीजिएगा। और ज़मीन पर है तो ज़मीन में इंडियन स्टाइल का भी लगा सकते हैं गड्ढा करके, और बाकी फ्लैट में तो आपको वेस्टर्न स्टाइल के लगाना पड़ेगा। ये करने से निश्चित मानिए कि आपकी समस्या का समाधान हो जाए। यदि इसके कारण है, वो असली यहाँ समस्या आती है ऊंचाई के कारण, टॉयलेट का इतनी बड़ी समस्या नहीं आती है। निश्चित रहिए आप, मेरा बहुत बड़ा अनुभव है। क्यों? आजकल पहले ज़माने में दिक्कत क्या थी, पहले जो टॉयलेट होता था उसमें एक दिक्कत थी पुराने ज़माने में कि ड्रेनेज सिस्टम तो होता नहीं था, नीचे डिब्बा रखा जाता था, घर के परिवार के लोग वहाँ टॉयलेट जाते थे, उसके बाद कोई उस डिब्बे को निकाल के उसकी सफाई के लिए ले जाता था, सफाई होती थी। पहले सिस्टम ये था। आजकल तो सब जगह फ्लश सिस्टम है, आप गए टॉयलेट और उसके बाद आपने फ्लश दबाया, सफाई हो गई, पूरा साफ़ सुथरा हो गया, ठीक है ना। तो अब बनावट बदल गई है, टॉयलेट के सिस्टम बदल गए हैं, ड्रेनेज सिस्टम आ गया है। ऐसी स्थिति में बहुत बड़ी दिक्कत नहीं आती है। मेरा ये फिर भी कहूँगा कि यदि संभव है, यदि आप नया मकान बना रहे हैं तो आप ईशान कोण में टॉयलेट बिल्कुल मत बनाइए। पर यदि आपके यहाँ ऑलरेडी टॉयलेट है तो सिर्फ ये देखिए कि ये ऊंचा है, यदि ज़मीन ऊंची हो रही है, एक, एक होता है कि एक पाइप के कारण क्या करते हैं जो कारीगर है पूरा पूरा फ्लोर ऊंचा कर देते हैं, नहीं, वो गलत है। पाइप दिखता रहे, वो बस सूरी गंदा लगेगा, थोड़ा पाइप दिख रहा है टॉयलेट में, कोई दिक्कत नहीं है, पर फर्श का लेवल बराबर कर दीजिए। निश्चित मानिए आपकी समस्या यदि होगी तो समाधान हो जाएगा। यदि टॉयलेट के ईशान कोण में टॉयलेट के कारण आ रही है तो।
ये निश्चित मानिएगा। और इसके यह करने के बाद भी घर में समस्या है आपके यहाँ, और समस्या छोटी छोटी समस्या को परवाह नहीं करता, आपको बड़ी समस्या है, परेशानी चल रही है जीवन में, परिवार में, पूरे घर में, तो आप देखिए कि आपके घर में कोई और कोई दोष होगा। टॉयलेट का इतनी बड़ी समस्या नहीं आती, ये मेरे, मेरे कई सालों का अनुभव है, आप निश्चिंत रहिएगा। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी।